Hello friends, welcome to aloksvlogs. आज हम एक्सक्लूसिव टॉपिक आपके लिए लाए हैं छठ पूजा के लिए। अब तो सारे सारे सेलिब्रेशन ख़त्म हो गए, दिवाली गई, दशहरा गया, Chhath भी गया रिसेंटली, छठ पूजा भी हमने सबने मिलकर सेलिब्रेट किया। अब तो डायरेक्ट अब न्यू ईयर की ही तैयारी होगी। लेकिन क्या कभी आप लोगों ने सोचा है कि छठ पूजा क्यों सेलिब्रेट करते हैं, इसके पीछे क्या बेसिक रीज़न है, कब से शुरुआत हुई, किसने सबसे पहले छठ पूजा किया होगा और छठी मैया कौन है? हम दुर्गा माँ को जानते हैं, हम सरस्वती को जानते हैं, हम काली को जानते हैं, पार्वती को जानते हैं, हम आदि शक्ति को जानते हैं, इतने सारी देवियों को हम जानते हैं, लेकिन ये छठी मैया कौन है, किनका रूप है? कि वैसे तो जो हमारे साइड से हैं, आई मीन जो Bihar, यूपी, Nepal, जहाँ जहाँ ये फेस्टिवल सेलिब्रेट होती है उनको आइडिया होगा, लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं जो हमारे तरफ के भी हैं लेकिन फिर भी उन्हें आइडिया नहीं है या ज़्यादा डिटेल्ड नॉलेज नहीं है। बस घर में होते चले आ रहा है तो सेलिब्रेशंस होते रहते हैं। कभी किसी ने अंदर जाकर के जानने की कोशिश नहीं की कि छठ पूजा क्यों सेलिब्रेट किया जाता है। मुझे अभी भी याद है जब हम यहाँ नए नए शिफ्ट हुए थे और मैं किचन में काम कर रही थी और दूर से कहीं से बहुत दूर से एकदम धीमी सी आवाज़ आई थी, अनुराधा पौडवाल की फेमस सॉन्ग, थिंक आप लोगों ने गेस कर लिया होगा, एंड इट वॉज मारबो रे सुगबा धनुक। And it was so nostalgic. मैं चारों बगल इधर जाने लगी कि कहाँ से ये आवाज़ आ रही है, ये छठ पूजा कहाँ सेलिब्रेट हो रहा है, पता ही नहीं चल रहा था, क्योंकि शहरों में हमें नहीं पता चलता रहता है कि कहाँ पे घाट बने, कहाँ पे सेलिब्रेशन हो रहा है। बाद में मुझे पता चला कि हमारी सोसाइटी में जो स्टेडियम है वहीं पे ऑर्गेनाइज़ किया गया था। और गुड इनफ अभी कुछ सालों से हमारी छठ पूजा की समिति बन गई है और हर साल यहाँ पे पूजा ऑर्गेनाइज़ होता है। अभी आप आगे इस टॉपिक में देखेंगे कितने अच्छे तरीके से हमारी सोसाइटी में Chhath Chhath puja सेलिब्रेट किया गया। मेरी तरह आप लोग में से बहुत लोग होंगे जो नॉस्टैल्जिक फील करते होंगे जब हम अपने घर से दूर रहते हैं। इन सब फेस्टिवल्स में हमें अपने घर की बहुत याद आती है, हमारा बचपन याद आता है कि कैसे खरना का खीर खाने के लिए हम जाते थे। हम नहीं जानते हुए भी अलग अलग घाट पर जाते थे प्रसाद इकट्ठा करने के लिए। हमारी तो पॉलीथीन हमारी तो पॉलीथीन ही फिल हो जाती थी, इतने सारे घाट पर से हम लोग प्रसाद लेते थे। समहाउ हमारे बच्चे ये सब चीज़ मिस करते हैं, इनकी वो सब मेमोरीज़ नहीं बन पा रही। इसलिए मैं अपनी तरफ से तो कोई भी फेस्टिवल मिस नहीं करती, अपने घर में भी सेलिब्रेट करती हूँ ताकि हमारे बच्चे भी कुछ मेमोरीज़ बना सकें। इस बार तो उन्हें घाट पे भी लेके गई थी ताकि वो हमारा कल्चर देखें, समझें कि छठ पूजा क्या होता है, क्यों सेलिब्रेट करते हैं। तो अब ज़्यादा लेट नहीं करते हैं, let's dive into the topic. आइए देखते हैं कि छठ पूजा क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है।
दिवाली के त्यौहार के बाद Bihar और यूपी में और Nepal में भी छठ पूजा की तैयारी होने लगती है और अब तो इंटरनेशनल लेवल पे लोग छठ पूजा सेलिब्रेट करते हैं। वहाँ भी फॉरेन कंट्रीज़ में भी पॉन्ड्स एंड लेक्स में लोग जा कर के अपना घाट बनाते हैं। यह त्यौहार पृथ्वी पर जीवन पाने, भगवान सूर्य और उनकी पत्नी से आशीर्वाद पाने के लिए, भगवान को धन्यवाद देने के लिए मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि सूर्य के आशीर्वाद से बेहतर स्वास्थ्य, दीर्घायु, प्रगति, सकारात्मकता, समृद्धि और कल्याण का आशीर्वाद मिलता है। ये Chhath का पूजा में मुख्य दिन तीसरा माना गया है। इस त्यौहार में कठोर दिनचर्या का पालन करना पड़ता है। इस त्यौहार में एक बार उगते और दूसरी बार डूबते सूर्य को अर्घ देने का विधान है। उगते हुए सूर्य को महिलाएं पानी में खड़े होकर अर्घ देती हैं। कार्तिक के महीने के छठे दिन पड़ने वाले इस त्यौहार का नाम इसी वजह से Chhath पड़ा है। वैसे ये कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है इसका एक्चुअल नॉलेज तो नहीं है या कहीं से इसका कुछ ऐसा ट्रांसक्रिप्शन नहीं मिलता है, लेकिन हिंदू महाकाव्य रामायण और महाभारत में भी छठ पूजा का जिक्र किया गया है। रामायण के अनुसार भगवान श्री राम ने छठ पूजा की शुरुआत की थी। जब भगवान राम अयोध्या लौटे तब उन्होंने अपनी पत्नी सीता के साथ सूर्य देवता के सम्मान में व्रत रखा था। केवल सूर्य की स्थापना कर इस व्रत रख के फिर व्रत को तोड़ दिया था। यही अनुष्ठान आगे चलकर छठ पूजा के रूप में मनाया जाने लगा। एक दूसरा कनेक्शन महाभारत से भी है। महाभारत काल में कर्ण सूर्यदेव और कुंती के पुत्र थे और वह हमेशा पानी में खड़े होकर सूर्य की उपासना करते थे और उन्हें अर्घ देते थे। वहीं एक और कथा ये भी कहती है कि द्रौपदी और पांडवों ने भी अपने राज्य को वापस पाने के लिए सूर्य की पूजा की थी, जो बाद में छठ पूजा के रूप में मनाया जाने लगा। इसे छठ पूजा का साइंटिफिक कनेक्शन भी है, इसे हम वैज्ञानिक महत्व कहते हैं। जब हम छठ पूजा के दौरान नदियों में स्नान करते हैं, पहले तो नदी में स्नान किया जाता था, अब तो लेक्स, पॉन्ड्स और अवेलेबिलिटी ना हो तो लोग टब्स वगैरह में भी पानी लेकर के स्नान करते हैं। तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से इसे देखें तो शरीर को पानी में डुबकी लगाने से हमारा बॉडी जो होता है वो डिटॉक्सीफाई हो जाता है। और जब हम पानी से बाहर आते हैं और सूर्य की पहली किरण और जो और धूप के संपर्क में आती है तो हमारे शरीर में सौर ऊर्जा पैदा होती है।
और हमारा बॉडी तब ज़्यादा फिज़िकली फ़िट फील करता है, जो कार्य क्षमता बढ़ जाती है, हमारा शरीर निरोगी भी होता है। अब आप सोचेंगे निरोगी कैसे हो जाता है सिर्फ पानी में ही नहाने से? क्योंकि जब हम, हमारा बॉडी जब डिटॉक्सीफाई होता है तो हमारे स्किन पे जो भी ऐसे हार्मफुल बैक्टीरियाज होते हैं या कुछ होता है, क्योंकि जब सीज़न चेंज हो रहा होता है तो होता है कभी कभी इचीनेस आ जाता है या कुछ ऐसे होने लगते हैं, तो फिर वो सब भी ना चला जाता है, काफ़ी हेल्पफुल होता है। और सर्दियों के मौसम में तो आपको पता है दस बार लोग नहाने से पहले सोचते हैं, तो जब से ये प्रथा चली आ रही है Chhath में नहाने की, तो लोगों का पोटेंशियल बढ़ जाता है। जब ठंड पानी से नहा के निकलते हैं या फिर गरम-गरम वो सूर्य की रोशनी धीरे-धीरे पड़ती है हमारे ऊपर, तो वो धीरे-धीरे उस चीज़ को हमारा बॉडी अडेप्ट करने लगता है, हम उसमें फिर रमने लगते हैं। और धीरे-धीरे इसी वजह से एक्चुअली वही चला आ रहा था कि ये ठंड में भी इसलिए लोग नहाते थे तो फिर दिक्कत नहीं होती थी। अब तो लोग वैसे लोकेलिटी में रहते नहीं हैं, शहरों में रहते हैं, तो इस चीज़ से वंचित रहते हैं, तो हमें गीज़र वगैरह लगाना पड़ता है। अब आइए हम जानते हैं, ये तो हमने देख लिया कि Chhath कब से मनाया जा रहा है, छठ पूजा क्या होता है। अब आइए देखते हैं कि छठी मैया कौन है, किनकी पूजा होती है उस दिन। सूर्य की तो पूजा होती है, तो इसको ऐसा नाम क्यों नहीं दिया गया जो सूर्य से रिलेटेड हो? इसको छठ पूजा, ऐसे छठी मैया का व्रत क्यों कहा जाता है, सूर्य व्रत क्यों नहीं कहा जाता है? तो आइए जानते हैं। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार भगवान ब्रह्मा की मानस पुत्री और सूर्य देव की बहन है छठी मैया। इस व्रत में छठी मैया का पूजन किया जाता है, इसलिए भी इसे Chhath व्रत के नाम से भी जाना जाता है। पुराणों के अनुसार ब्रह्मा जी ने सृष्टि के रचना के लिए स्वयं को दो भाग में बांट दिया, जिसमें दाहिने भाग में पुरुष और बाएं भाग में प्रकृति का रूप सामने आया। सृष्टि की अधिष्ठात्री देवी प्रकृति हैं। उनका एक अंश देवसेना के नाम से भी जाना जाता है और प्रकृति का छठा अंश होने के कारण इन देवी माँ का नाम छठी के नाम से प्रचलित हुआ। यह षष्ठी भी कहा जाना जाता है, जिसे छठी मैया के नाम से हम सब जानते हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार छठ मैया को ब्रह्मा की मानस पुत्री कहा जाता है और कहा जाता है कि यह वही देवी है जिनकी पूजा नवरात्रि में षष्ठी तिथि को की जाती है। इनकी पूजा करने से संतान प्राप्ति व संतान को लंबी उम्र प्राप्त होती है। एक अन्य मान्यता के अनुसार इन्हें सूर्य देव की बहन भी माना जाता है।
जय Chhathi Maiya. उम्मीद है कि आप लोगों को ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप, हम बहुत मेहनत करते हैं, अच्छे अच्छे कंटेंट्स आपके लिए लाते हैं। आपका सब्सक्रिप्शंस, आपके कमेंट्स हमें बहुत ही मोटिवेटेड फील कराते हैं। इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय माता दी।